नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pathfinder study point में। तो बायोलॉजी को कंटिन्यू करते हैं। लास्ट सेशन में हम लोगों ने एनिमल टिश्यूज स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने कनेक्टिव टिश्यूज में ब्लड तक पढ़ लिया था। आज हम उसके ब्लड के बाकी कंपोनेंट्स का जो है इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखने तो कंटिन्यूएशन के लिए आप जो है उनको ज़रूर देख लीजिए, जिससे आपको जो है चीज़ें जो है सीरियली समझ में आ जाएँ। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं डब्ल्यूबीसी, जिसको वाइट ब्लड कॉर्पसल्स भी कहते हैं, और इनका दूसरा नाम क्या होता है? ल्यूकोसाइट्स। डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं। ये अनियमित आकृति वाली होती हैं तथा केंद्रक युक्त होती हैं, यानी न्यूक्लिएटेड होती हैं, इनमें न्यूक्लियस पाया जाता है। इनकी जो संख्या होती है वो कम मात्रा में होती है। मनुष्य में पाँच से नौ हज़ार तक जो है डब्ल्यूबीसी पाई जाती है, और डब्ल्यूबीसी जीवाणुओं को नष्ट करने का प्रमुख कार्य कर, कार्य करती है, क्योंकि इनका जो है मेन काम जो है शरीर का जो है बाहरी जितने भी संक्रमण होते हैं उनसे शरीर की रक्षा करना होता है। डब्ल्यूबीसी के प्रकार देखते हैं तो डब्ल्यूबीसी मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है। पहली जो है जिसको ग्रैनुलोसाइट कहते हैं, इनमें क्या होता है, ग्रैन्यूल्स पाए जाते हैं और इनका केंद्रक पालीवत होता है। जैसे कि उदाहरण के लिए न्यूट्रोफिल्स, स्नोफिल्स और बेसोफिल्स, ये ग्रैन्युलोसाइट टाइप ऑफ डब्ल्यूबीसी के उदाहरण हो गए। अब ए ग्रैन्युलोसाइट्स यानी जिसमें ग्रैन्यूल्स नहीं पाए जाएंगे, उदाहरण के लिए लिम्फोसाइट जिनका काम क्या होता है, एंटीबॉडी का निर्माण करना, और मोनोसाइट, तो ये ए ग्रेनुलोसाइट टाइप ऑफ डब्ल्यूबीसी होती हैं। तीसरे तरह का अब जो रक्त का अवयव क्या होता है, प्ले, प्लेटलेट्स कहलाता है, इनको थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। ये केवल स्तनधारियों के रक्त में ही पाया जाता है, ये इनकी विशेषता होती है। इनकी संख्या दो से पाँच लाख प्रति घन मिलीमीटर तक होती है और ये रक्त का थक्का जमाने यानी ब्लड क्लॉटिंग में सहायक होते हैं। इनका मुख्य काम होता है ब्लड क्लॉटिंग करना। अब रक्त के प्रमुख कार्य क्या है, तो रक्त का जो पहला जो सबसे प्रमुख काम है परिवहन एवं ताप का नियंत्रण। परिवहन किस चीज़ का करता है? पची हुई भोजन सामग्री को अंतःस्रावी एवं उत्सर्जी पदार्थ का और गैसों का, जिसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दो गैसें प्रमुख हैं, इनका परिवहन करता है। उसके अलावा शरीर के ताप को एक समान बनाए रखना, ये भी जो है ब्लड का हमारे प्रमुख कार्य है। रक्त का थक्का जमना या ब्लड क्लॉटिंग ये पूरी जो है केमिकल प्रक्रिया है जिसके बारे में हम देखते हैं। तो थ्रोम्बोप्लास्टिन के निर्माण में ट्रिप्टेज एंजाइम का रोल महत्वपूर्ण होता है। पैथोलॉजी में रक्त को जमने से बचाने के लिए उसमें सोडियम या पोटेशियम ऑक्सलेट मिला दिया जाता है, जिससे रक्त जम नहीं पाता, जो डोनेटेड ब्लड है उसको सुरक्षित रखा जा सकता है। अब रक्त के थक्का जमने में जो केमिकल प्रोसेस होता है वो क्या होता है? तो सबसे पहले थ्रोम्बोप्लास्टिन और प्रोथ्रोम्बिन, ये दो तरह की प्रोटीन्स होती हैं जो रक्त में पाई जाती हैं, और उस पर कैल्शियम आयन की क्रिया से क्या बनता है? थ्रोम्बिन बनता है। थ्रोम्बिन नामक प्रोटीन फाइब्रिनोजन से जुड़कर फाइब्रिन बनाता है और फिर ये फाइब्रिन क्या करता है, ये रक्त के रुधिराणु से यानी रक्त के कणों से जो है चिपक जाता है और इस तरह से ब्लड क्लॉट या रक्त का थक्का जम जाता है। आगे देखते हैं ब्लड से रिलेटेड ब्लड ग्रुप, जिससे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं सभी एग्जाम्स में। तो कार्ल लैंडस्टीनर ने 1909 में ब्लड ग्रुप्स की खोज की थी। रक्त वर्ग की विभिन्नता का कारण उसमें उपस्थित आरबीसी के अंदर जो उपस्थित प्रोटीन होती है, ग्लाइकोप्रोटीन, जिसको हम एंटीजन के नाम से जानते हैं। तो डिफरेंट टाइप ऑफ एंटीजन्स पाए जाने के कारण जो है सभी ग्रुप्स का जो है नाम अलग होता है, यानी रक्त में विविधता जो होती है वो एंटीजेंस की उपस्थिति या अनुपस्थिति के कारण होती है। अब एंटीजन के प्रकार हम देखते हैं। एंटीजन दो टाइप के होते हैं, एंटीजन ए और एंटीजन बी। एंटीजन ए से एंटीबॉडी बी का निर्माण होता है और एंटीबॉडी बी से एंटी सॉरी एंटीजन बी से एंटीबॉडी ए का निर्माण होता है। तो बिल्कुल उल्टा होता है। अब जो ब्लड ग्रुप है उसमें किस तरह से इनकी उपस्थिति प्रभाव से प्रभाव पड़ता है, तो अगर हम ए ब्लड को देखते हैं तो ए ब्लड ग्रुप में एंटीजन ए पाया जाता है और एंटीबॉडी बी टाइप की पाई जाती है, क्योंकि एंटीजन ए क्या बनाता है, एंटीबॉडी बी बनाता है। इसी तरह से ब्लड ग्रुप बी में बी एंटीजन पाया जाता है और बी एंटीजन से बनने वाली एंटीबॉडी कौन सी होती है, ए होती है, तो इसमें एंटीबॉडी ए पाई जाती है। ए बी टाइप का जो ब्लड ग्रुप होता है उसमें ए और बी दोनों ही एंटीजन पाए जाते हैं, लेकिन कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है। और चौथा ब्लड ग्रुप यानी ओ ब्लड ग्रुप, इसमें एंटीजन ही नहीं पाया जाता है, लेकिन एंटीबॉडी ए और बी दोनों उपस्थित होती है। तो ये चार्ट काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, इससे काफ़ी जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आगे देखते हैं आर एच फैक्टर क्या होता है। लैंडस्टीनर तथा वीनर ने 1940 में रीसस नामक मंकी होता है, उसमें एक अन्य प्रकार के एंटीजन यानी ए और बी जो एंटीजन है, इनसे भी अलग एक अन्य प्रकार का एंटीजन का पता लगाया, जिसको नाम दिया गया R H factor. R H factor अगर किसी के ब्लड में पाया जा रहा है तो उसको आर एच पॉजिटिव कहेंगे, अगर नहीं पाया जा रहा तो उसको आर एच निगेटिव कहेंगे। अब संभावित रक्त समूह यानी माता पिता से जो बच्चों में जेनेटिकली ब्लड जो है, ब्लड का ग्रुप का फॉर्मेशन होता है वो किस तरह से होता है। तो अगर माता और पिता दोनों का ब्लड ग्रुप ओ ओ है तो यानी इसमें कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाएगा, तो बच्चे में संभावित ब्लड ग्रुप कौन सा हो जाएगा, ओ हो जाएगा। और बच्चे में कौन सा ब्लड ग्रुप नहीं हो सकता है, वो ए बी और ए बी टाइप का इसमें ब्लड ग्रुप नहीं हो सकता है। इसी तरह से ओ और ए अगर ब्लड ग्रुप है माता पिता का तो ओ और ए टाइप का हो सकता है, ओ और बी है तो ओ और बी टाइप का ब्लड ग्रुप हो सकता है। और अगर ओ है और माता पिता में से किसी का ए बी है तो ए बी टाइप का ब्लड ग्रुप उनमें पाया जाएगा। और अगर केवल दोनों माता और पिता दोनों का ए और ए ही ब्लड ग्रुप है तो ए और ओ टाइप का ब्लड ग्रुप पाया जाएगा। फिर अगली कंडीशन क्या है, अगर ए और बी टाइप का ब्लड ग्रुप है माता पिता का तो इनसे सभी प्रकार के ब्लड ग्रुप संभव हैं। यही इस तरह से ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। इसमें ए भी पाया जाएगा, बी ब्लड ग्रुप भी पाया जा सकता है, ओ भी पाया जा सकता है और ए बी भी पाया जा सकता है। यानी चारों ब्लड ग्रुप कब संभव होंगे, जब माता पिता का ब्लड ग्रुप ए और बी होगा। फिर ए, ए और ए बी मिलकर जो है कौन से ब्लड ग्रुप बना सकते हैं, या तो ए बनाएगा या बी बनाएगा या ए बी बनाएगा। बी और बी ब्लड ग्रुप अगर माता पिता का है तो बी और ओ बनेगा, और बी और ए बी है तो ए बी और ए बी बनेगा, यानी तीनों ब्लड ग्रुप की संभावना रहेगी। और ए बी और ए बी टाइप का ब्लड ग्रुप होगा तब भी ए बी और ए बी टाइप का ब्लड ग्रुप जो है बच्चों में आ सकता है। फिर एक रक्त संबंधी जो है अनुवांशिक विकार होता है जिसको क्या कहते हैं, एरेथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस। ये क्या होता है, ये भ्रूण में जो है होने वाली एक बीमारी है जो एक रक्त विकास संबंधी अवस्था या रोग कहा जा सकता है। ये कैसे होता है, इस पे कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। तो अगर पिता का ब्लड ग्रुप आर एच पॉजिटिव है, माता का ब्लड ग्रुप आर एच निगेटिव है, तो पहली संतान जो होगी वो सामान्य पैदा होगी, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर यही कंडीशन रही तो दूसरी संतान की मृत्यु हो जाएगी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसमें जो पहली संतान के समय जो है उसमें एंटीबॉडीज़ का निर्माण हो जाता है आर एच फैक्टर के कारण, और दूसरी में जो पहले से आर दूसरी संतान जब होती है तो चूंकि एंटीजन के खिलाफ एंटीबॉडीज़ पहले से ही उपस्थित होती है, तो ऐसी दशा में आ, ब्लड क्लॉट करने लगता है और उस कारण से जो है इरेथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस कंडीशन आ जाती है और बच्चे की मृत्यु हो जाती है।
अब वैस्कुलर सिस्टम का ही एक हिस्सा होता है लिम्फ। जिस प्रकार से ब्लड होता है उसी प्रकार से लसिका भी होती है। इनमें बेसिक अंतर होते हैं, अंतर होते हैं जो पूछे भी जाते हैं। तो लिम्फ हमारे शरीर में क्या करता है? असंक्रामकतम यानी इम्यूनिटी सिस्टम का निर्माण करता है लिम्फ। ये कैसा होता है? ये रंगहीन द्रव्य होता है, आरबीसी और प्लेटलेट्स इसमें नहीं पाई जाती है। ये पहला अंतर हो गया। इसमें कम मात्रा में कैल्शियम और फास्फोरस उपस्थित होता है। लिम्फ में लिम्फोसाइट्स जो है तैरते रहते हैं, लिम्फोसाइट सेल्स पाई जाती हैं। ऑक्सीजन की मात्रा कम, परंतु इसमें CO2 एवं अपशिष्ट वेस्ट ज़्यादा पाए जाते हैं। यानी ये जो है, इसको हम अगर कहें दूसरी भाषा में तो ये एक तरह का दूषित रक्त होता है जिसमें CO2 एवं अन्य अपशिष्ट पदार्थ ज़्यादा पाए जाते हैं। लिम्फ में उपस्थित लिम्फोसाइट सेल्स जो होती हैं ये जीवाणुओं को नष्ट करके शरीर की रक्षा करती है, इसीलिए ये इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। तो ये कुछ बेसिक अंतर थे जो पूछे जा सकते हैं, पूछे जाते ही हैं। तो दोस्तों इस लेक्चर में इतना ही। अब आगे जो है हम आ, अगला जो है जो भी टिश्यू सिस्टम होगा उसको स्टार्ट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।